हैलो एब्रीवन, वेलकम टू टीपेटी ओलान क्लासेस, हिस्ट्री का थोर्ड चप्टर हम लो डिस्कस कर रहे हैं, इस चाप्टर में आज इस वीडियो लेक्चर के थूरू एक टॉपिक डिस्कस करेंगे, इस ग्रेट डिप्रेशन, ग्रेट डिप्रेशन में इस क्या होता ह जिससे पूरी के पूरे कंट्री की पूरे के पूरे वर्ड की जो सप्लाई चैन है, एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट है, कंट्री के जो इंटरनेशनल रिलेशन्स होते हैं, वो इंपैक्ट हो जाए, किसी भी कंट्री की जो करेंसी के वैलू होती है, वो नीचे चलिया है, बह सारी सिच्वेसंज को बोते हैं तो ग्रेट डेप्रेशन और ऐसा एंग्रीटड डेखने को मिला था यूएस में कब 1929 में हुआ क्या था उस टाई में सेयर मार्केट चलता था यूएस में कि यह मार्केट में क्या हुआ कि बहुत सारे लोगों ने अपने पैसे लगाए थे अचानक एक रीमर फैला कि इस सेर के प्राइजेश जो है कुछ दीनों में नीचे गिरने वाले हैं तो लोगोंने क्या कि अपने अपनने सेरざ美國 के अपने शुरूरु कर दिये। जब पेचने सुरूरु कर दिये तो सेर मार्केट के पास में जितने सारे पैसे थे वो बाहर जाने लगी और पेपर्स आने लगी. इससे क्या हुआ कि पूरे के पूरे दुणिया में खलबली मच गई कि सचमे कनामी जो है डान होने वाली और लोगों नीई अपने पैसे जो है सेयर मार्केट से निकालने सुरू करते है जब सेयर मार्केट सा पैसे निकालते हैं किसी भी कंट्री की जो करंसी उटी होती उसके वैलू Governor होने लगती है जब वैलू डाउन होगी तो उसका इंप्रक्ट किसके पड़ेगा एक्सपोर्ट पे और इंपोर्ट पे यह बात हो रहे हैं कि 1929 तो इससे क्या होगा कि जन्रेशन होती भोकमोने लगी लोगों की इंकम कम होने लगी ट्रिड जो है है बहुत थे जी से क्या करने लगा करने लगा जो भी इंपर चल रहा है कि दिमांड बहुत जादी थी इसकी supply यूएस कानाडा वस्टेलिया वाले कर रहे थे तो यहां पे agriculture बहुत जादे मात्रा में क्या कर रहा था बूम कर रहा था लोगों का business जो फ्लारिश हो रहा था कहां पे यूएस में अचानक से ये situation के लिए ठोग गई कौन सी वाले great depression की great depression लोगों को लगा कि अब कोई को लगा कि जो हम किसी भी country से कोई समान खरी देंगे तो वो हमें जादे महंगी पढ़ेंगे तो उन्हेंने समान खरीदना बंद कर दिया या फिर जो इंडस्टी में कोई भी सपोज करी कार का manufacturing हो रहा है कहीं वेपन का manufacturing हो रहा है तो वो वेपन जो है सपोज करी अभी 100 1000 डॉलर्स देने के लिए नहीं होते थे यह सारी चीजें हो गई और इसके कारण होगा कि बहुत सरे लोगों ने बिजनेस को क्या कर दिया बंद कर दिया जब बिजनेस को बंद करेंगे तो कई सारे लोगों के जौब भी जानी होती है तो अग्रिकल्चर प्राइज इतनी जादे मात्रा में कम हो गया लोगों ने प्रोडक्शन करना बन कर दिया जो इंडस्यल उते हैं इनकी प्राइज इतनी जादे कम हो गया किaltet उसको उसका नया मनफेक्च्रिंग करना बंद कर दिया गया जब यह सारा चीज USA के अंदर में हो रहा था तो लोगों ने गया जब जाएगी उनका तो खर्चा तो डेली का रुखने वाला है नहीं उनको डेली कुछ ना कुछ पैसे चाहिए होते हैं family का family की को कम्प्लीट करने के लिए उनके पास में पैसे नहीं है तो पैसे जो है जितने कोई भी ब्यक्ति जब जोब करता है नहीं पर भी तो अपने एक्स्रा पैसे कहां रखता है बैंकों में लोगों नों सेविंग्स हैं वह आप हमें विड्रॉव करके दो सारे बैंकों में भीड लगने लगी लोग वहां खाड़े हों कि अपने पैसे बिड्रॉव कर रहे हैं बैंक भी कॉलाप्स कर गए कि बैंकों के पास अचानक कितनी सारी करेंसी आएगी कहां से देने के लिए इसके अलाबा जो बैंक जो है लोगों को लोन बाटते थे लोन बाटते थे कि चलो बाई ठीक है पांच परसेंट रेट पर हमसे ले लो ले लो हमारे पैसे बैंक में बढ़े हैं हम इससे प्रॉफिट कमाना चाहते हैं बैंकों क्या कर दिया लोन देना बंद कर दिया और जो पूराने वा करने के लिए इंड़ाश्टर्ट परिटिणंगike recall को खरीदने के लिए ये शारी चल में का छिए Merc field को खरीदने के लिए को घजब जबड़र की वैलुगी कम हो रही है और एक शबात मुंड़ पैसे चुपाने पड़िए पैसे थी नहीं लाटीन अमेरिका का क्या हल था लाटीन अमेरिका में जब जाएंगे निब्राजील हो गया वेने जुएला हो गया ये फिर नीचे कोलंबिया वाले इलागे हो गया इन country's में क्या हो गया कि again यहांपे भी agriculture जो raw material थे इनके prices बहुत हथतक नीचे आगए बहुत हद तक नीचे आ गए जब किसी भी प्रोडक्ट के प्राइज़ नीच आएंगे तो कोई भी नया बिजनेस करना नहीं चाहता वो क्या करेगा अपना बिजनेस सिंपल सा तरीका उसको बंद कर देगा इसके अलावा यूएस में क्या हो गया कि जो यूएस में अब चु उसी चीज को खरिदने में वहां पर 10 डॉलर्स का इंपोर्ट ड्यूटी लगता था अगर यूएस का कोई बंदा दूसर देश से खरीद रहा है तो अब उन्होंने क्या कर दिया कि 20 लगा दिया कि जान बुझके जब लोगों को लगेगा कि यूएस के ट्रेडर्स को लगे त्रेड नहीं चल ला है तेससे क्या होगा कि जो टिपलोमेटिक रिलेशन्स थे इस इस ड्रेड डिप्रेशन के चलते यह भी बहुत अधके इंप्रेटर हुए अब इस ब्रेटर रेष्ण का इंडिया को पर माधिक पड़ा इंडिया में भी इंडिया तो अच्छुता था यह भी globalization का एक तरीके से पड़ था 1928 से लेके 1934 के बीच में इंडिया का export और import कितना होगा सीथे 50% पर संट पे आ गया तो जितना export import इंडिया करता था उसका सीथे तक नीचे गिर गए अब देखिए जितना ज़्यादी अगरिकल्चर प्रॉड्यूस की प्राइजिस तो कम हो हो रही हैं लेकिन ब्रिटिस इतने थे बतमीज उन्होंने क्या कि उन्होंने रेवेन्यू डिमांड को कम नहीं किया उनकी जो रेवेन्यू यह लोग ब्रिटीश इंगे लेते थे हमारे फार्मर से ले दे दे उसमें एक रूपे की कटवती नहीं हुई और कटवती नहीं किया उन्होंने इवेन उसको बढ़ा दिया कि ठीक है अभी जो है इत्रेस्ट हमको इतना मिलता था टेक्स इतना मिलता था और जादे हमको टेक् नहीं दिया अभी जो डिप्रेशन का असर है अर्बन इडिया पे बहुत जादे पड़ा जो मिडिल क्लास थी बहुत सारे लोग जॉब करते थे सेलरेड इंपलोईड थे उनकी जब जॉब चली गई बैचारों की नहीं लगे बैंकों के बाहर चलने लगे पैसे निकालने लगे और उसकी पैसे का सारे बिजिनेस उनोंने बंहोंने बंद करवा ती है पैसे देने बंदक दी यूएस के बैंक रखे थे अब इंटरस्ट के शाथ में अपने लोन के पैसे चाहिए वह इसलिए चाहिए कि जिन्हों से सेवंग अकाउंस में पैसे हमारे बैंगों में जमाइक हैं वह बोढ़ेंकों के बाहर में लाइन लगा हैं कि उनकों उनके नंके कैसे वापस चाहिए इसलिए हम अपने लुण खतम हो गई बिजनेस को लाप्स कर गए इस तरीके से देखेंगे तो पूरे का पूरे ग्रीट डिप्रेशन का असर सोसाइटी के उपर में सोसाइटी में क्यों सोसाइटी में कोई भी एक ऐसा सेक्शन नहीं बजा था जिसको इसने बरबाद ना किया हो पॉलिटिक्स के उपर में पॉलिटिक्स के करन्सी जब डिवैलूड हो रही है तो दो कंट्री के रिलेस्टन्स आपर आलेड़ी डैमेज हुए की नहीं हो उसका निगेटिम इंपक्ट पड़ा इंटरनेशनल रिलेस्टन के चौपट हुए ट्रेट चौपट हुए तो यानि यूँ कहें कि जो ग्रेट डिप्रेशन इसका असर सोसाइटी के उपर में पॉलिटिक के उपर में और इंटरनेशनल रिलेस्टन्स के उपर में बहुत अच्छा खसा पड़ा और यह सारा का सारा इंपक्ट जो है निगेटिव ही रहा पागे पॉजिटिव कुछ भी नहीं